हेलो व्यूअर्स, नमस्कार। मेरा नाम है डॉक्टर श्रीधर और आज हम इस छोटी सी वीडियो में बात करेंगे Erectile dysfunction या पुरुषों में होने वाली सेक्सुअल वीकनेस के बारे में। तो जो हमारे पास पेशेंट्स आते हैं सेक्सुअल वीकनेस की ट्रीटमेंट के लिए, उनमें हम मेनली चार Symptoms के ऊपर फोकस करते हैं। Number one desire, number two erection, number three penetration, number four orgasm या इजैकुलेशन। पहले हम पूछते हैं कि आपकी जो डिज़ायर है वो कम है या बिल्कुल समाप्त हो गई है। नंबर टू, इरेक्शन की डिग्री कितनी है, आपकी इरेक्शन जो है बिल्कुल ज़ीरो है या थोड़ी सी कम है। तीसरा है पेनिट्रेशन, कि ड्यूरिंग सेक्सुअल इंटरकोर्स आपका जो पीनस है या आपका जो लिंग है वो बिफोर इंट्रोमिशन यानी कि औरत की वजाइना के अंदर एंटर करने से पहले फ्लेसिड तो नहीं हो जाता, या आपको किसी असिस्टेंस से जो पेनिट्रेशन है वो तो नहीं करनी पड़ती। नेक्स्ट है ऑर्गेज्म या इजैकुलेशन। अगर आपका इंट्रावजाइनल लेटेंसी पीरियड जो है वो लेस देन वन मिनट है तो इसको प्री मैच्योर इजैकुलेशन कहा जाता है। इंट्रावजाइनल लेटेंसी पीरियड का मतलब होता है कि जब आपका इरेक्टेड पीनस फीमेल की वजाइना के अंदर टू एंड फ्रो मूवमेंट्स करता है तो जितनी देर तक वो उस वजाइना के अंदर इरेक्टेड स्टेट में और हार्डनेस की स्टेट में रहता है उसे हम इंट्रावजाइनल लेटेंसी पीरियड कहते हैं। अगर किसी का इंट्रावजाइनल लेटेंसी पीरियड जो है 15 सेकंड से लेके 60 सेकंड तक है तो उसे प्री मैच्योर इजैकुलेशन कहा जाता है। और अगर किसी का ये इंट्रावजाइनल लेटेंसी पीरियड जो है लेस देन 15 सेकंड है तो इसे इंस्टेंट इजैकुलेशन या प्रॉम्प्ट इजैकुलेशन कहा जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि इसके कौन-कौन से कारण हैं। तो जो सेक्सुअल वीकनेस या Erectile Dysfunction है इसके दो कारण होते हैं मेन। एक होता है मानसिक कारण और दूसरे हैं शारीरिक कारण। मानसिक कारणों में सबसे पहला कारण है एंग्जाइटी। नंबर टू है सेक्सुअल इनएक्सपीरियंस या फीलिंग ऑफ गिल्ट। बहुत से पेशेंट्स हमें हिस्ट्री देते समय ये बताते हैं कि हमने अपने बचपन में बहुत सी गलतियां की है, या तो हमने मास्टरबेशन की है या फिर हमें बहुत ज़्यादा नाइटफॉल होता रहा है, जिसकी वजह से जो आज ये हमारी जो सेक्सुअल वीकनेस है ये उसी की बदौलत है या उसी की रिजल्ट की वजह से है। नेक्स्ट है deterioration of relationship between the partners. अगर आपके अपने पार्टनर के साथ रिलेशन ज़्यादा अच्छे नहीं हैं तब भी आपको सेक्सुअल वीकनेस हो सकती है। नेक्स्ट है non cooperation during sexual act. अगर आपका फीमेल पार्टनर आपको सेक्सुअल एक्ट के दरमियान आपको पूरी तरह से असिस्ट नहीं करता, आपको पूरी तरह से कोऑपरेट नहीं करता, तब भी आपको Erectile dysfunction हो सकती है। नेक्स्ट है परफॉर्मेंस अंडर स्ट्रेस।
बहुत से जो मेल्स होते हैं वो जब भी परफॉर्म करने के लिए जाते हैं तो उनकी एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई होती हैं कि आज हमने इतना टाइम जो है स्पेंड करना है, आज हमने इरेक्शन में बहुत ज़्यादा हार्डनेस प्रोड्यूस करनी है। तो this is called performance under stress. जब वो स्ट्रेस के अंडर परफॉर्म करते हैं and again they fail. Next है मेंटल एंड बॉडी फटीग। अगर आपका रोज़मर्रा का काम या डेली रूटीन में जो अगर आपको मेंटल स्ट्रेस बहुत रहता है या आपकी बॉडी फटीग बहुत ज़्यादा होती है, तब भी आप अच्छी तरह से परफॉर्म ना करने की वजह से आपको सेक्सुअल वीकनेस जो है वो एक्सपीरियंस हो सकती है या आपको फील हो सकती है। नेक्स्ट है मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉज, वो है bad odour from your female partner. या तो आपको अपने फीमेल पार्टनर के मुंह से या उसकी बॉडी से अगर बैड स्मेल आती है तो ये एक बहुत बड़ा कारण है सेक्सुअल वीकनेस का या Erectile Dysfunction का। नेक्स्ट है next having multiple female sexual partners. कुछ लोगों का जो कॉन्टैक्ट्स होते हैं, सेक्सुअल कॉन्टैक्ट्स होते हैं, वो मोर देन वन पार्टनर होते हैं। मतलब उनके जो फीमेल पार्टनर्स हैं, सेक्सुअल फीमेल पार्टनर्स हैं, वो एक से ज़्यादा होते हैं, जिसकी वजह से वो due to splitting of personality वो परफॉर्म जो है अच्छी तरह से एक पार्टनर के साथ या दूसरे पार्टनर के साथ अच्छी तरह से परफॉर्म नहीं कर सकते। इसलिए having multiple female partners is the most common cause of erectile dysfunction in today scenario. Next है शारीरिक कारण, जिनको हम ऑर्गेनिक कॉजेज भी बोलते हैं। यह है नंबर वन हार्मोनल इम्बैलेंसमेंट। अगर आपके मेल हार्मोन जो है वो कम है या एबनॉर्मल है तब भी आपको सेक्सुअल वीकनेस या Erectile Dysfunction हो सकती है। नेक्स्ट है कुछ एक डिसीजेज या पुरानी बीमारियां जिनको हम बोलते हैं, जिनमें है uncontrolled diabetes, hypertension, number three hypercholesteremia जैसे कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना, thyroid, obesity, Parkinson, multiple sclerosis. फिर आ गया नेक्स्ट आ गया sexually transmitted diseases, Peyronie disease. Next है अल्कोहल, टबैको, खैनी, जर्दा या ऐसी जितनी भी ये रिक्रिएशनल मेडिसिन हैं अगर उनका इस्तेमाल करते हैं, कोकेन, हीरोइन, गांजा वगैरह, तो वो भी ये प्रॉब्लम जो है क्रिएट कर सकती हैं। नेक्स्ट है कुछ एक ऐसी मेडिसिन होती हैं जो हमारे डॉक्टर्स हमें हमारी डेली प्रॉब्लम्स के लिए हमें रिकमेंड करते हैं, हमारे फैमिली डॉक्टर्स हमें हमारी डेली रूटीन्स के लिए या डेली प्रॉब्लम्स के लिए हमें रिकमेंड करते हैं। उनमें जो मोस्ट कॉमन ड्रग है वो है बीटा ब्लॉकर्स, कुछ एक anti fungal drugs, anti psychotic drugs, anti depressant drugs. ये मेडिसिन जो होती हैं इनको हम आइट्रोजेनिक Erectile Dysfunction बोलते हैं, यानी कि ड्रग इंड्यूस्ड Erectile Dysfunction. तो ये मेडिसिन अगर आपको कोई Erectile Dysfunction है तो आप अपने डॉक्टर से सलाह कर सकते हैं कि आपको वो कोई ऐसी मेडिसिन ना दे जिससे आपकी जो सेक्सुअल पोटेंसी है, जो, जो सेक्सुअल जो आपका पोटेंशियल है वो कम ना हो। नेक्स्ट है how to diagnose this erectile dysfunctioning. तो Erectile Dysfunction को डायग्नोज करने के लिए हमारे क्लिनिक में हम एक तो नाड़ी परीक्षण करते हैं, उसके अलावा उसका फिजिकल एग्जामिनेशन के साथ साथ उसकी जो डिटेल्ड हिस्ट्री है उसी से हमें पता चल जाता है कि इसके जो Erectile Dysfunction है इसका क्या कारण हो सकता है। मगर कुछ एक पेशेंट्स लेस देन ट्वेंटी परसेंट जिनमें ये प्रॉब्लम जो है बहुत क्रॉनिक होती है, पुरानी होती है, बहुत देर से होती है और कॉम्प्लिकेटेड होती है। तो ऐसे मेल्स में हम कुछ एक टेस्ट करवा लेते हैं जिससे हमें पिन पॉइंट डायग्नोसिस करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाती है और उनका पिन पॉइंट डायग्नोसिस होने से उनका जो ट्रीटमेंट है वो भी बहुत ही आसानी से और बहुत ही एक्यूरेटली किया जा सकता है। तो इसलिए यहाँ पर टेक होम मैसेज ये है कि आज की डेट में इरेक्टाइल डिसफंक्शनिंग को या सेक्सुअल वीकनेस को डायग्नोज करना कोई मुश्किल काम नहीं है। It's a very simple, it is as simple as other problems. जिस तरह जिस तरह से आपको दूसरी प्रॉब्लम जो है, जो हम ब्लड टेस्ट करवा के, एक्सरे करवा के या कोई चीज़ें करवा के हम किसी को डायग्नोज कर लेते हैं कि इसको कौन सी प्रॉब्लम है, इसी तरह से कुछ एक टेस्ट करवा के हम उसका पिन पॉइंट डायग्नोज कर लेते हैं, जिससे उसका ट्रीटमेंट करने में हमें बहुत ज़्यादा आसानी मिल जाती है। नेक्स्ट है इसका आयुर्वेद ट्रीटमेंट। तो इसका जो आयुर्वेद ट्रीटमेंट है वो पेशेंट के गुण, दोष, धातु तथा प्रकृति के अनुसार, मैं फिर रिपीट करूंगा, पेशेंट के गुण, दोष, धातु तथा प्रकृति के अनुसार उसको रसायन, बाजीकरण, उत्तेजक, शुक्रल, शुक्र स्तंभक तथा शामक द्रव्यों के द्वारा उसका ट्रीटमेंट जो है बहुत ही आसानी से और बहुत ही बिना किसी साइड इफेक्ट के बड़ी आराम से किया जा सकता है। मुझे आशा है कि मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरी आने वाले नॉलेजेबल वीडियोस आपको आसानी से मिल सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, सर्वे संतु निरामय।